नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का पूरा इतिहास स्वतंत्रता सेनानियों के वीर कारनामों से भरा पड़ा है। ऐसे ही एक वीर सेनानी थे लाला लाजपत राय, जिन्होंने देश के लिए अपना सब कुछ न्योछावर कर दिया था। लाला लाजपत राय आज़ादी के मतवाले ही नहीं, बल्कि एक महान समाज सुधारक और महान समाज सेवी भी थे। यही कारण था कि उनके लिए जितना सम्मान गांधीवादियों के दिल में था, उतना ही सम्मान उनके लिए भगतसिंह और चन्द्रशेखर आजाद जैसे क्रांतिकारियों के दिल में भी था। एक तरफ वो महात्मा गांधी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर असहयोग आंदोलन में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे थे, तो दूसरी तरफ उनकी मौत का बदला लेकर भगतसिंह, Rajguru और Sukhdev जैसे क्रांतिकारियों ने फांसी के फंदे को चूम लिया था। लालाजी ने 1920 में कोलकाता में कांग्रेस के एक विशेष सत्र में भाग लिया। वो गांधी जी द्वारा अंग्रेजों के खिलाफ शुरू किए गए असहयोग आंदोलन में कूद पड़े, जो सैद्धांतिक तौर पर रॉलेट एक्ट के विरोध में चलाया जा रहा था। लाला लाजपत राय के नेतृत्व में ये आंदोलन पंजाब में जंगल में आग की तरह फैल गया और जल्द ही वो पंजाब का शेर या पंजाब केसरी जैसे नामों से पुकारे जाने लगे। लाला जी ने अपना सर्वोच्च बलिदान साइमन कमीशन के समय दिया। साइमन आयोग 7 ब्रिटिश सांसदों का समूह था, जिसका गठन 1927 में भारत में संविधान सुधारों के अध्ययन के लिए किया गया था। इसके अध्यक्ष सर जॉन साइमन थे। कमीशन के सभी सदस्य अंग्रेज थे, जो भारतीयों का बहुत बड़ा अपमान था, क्योंकि साइमन कमीशन ने भारत की सत्ता भारतीयों के हाथ में देने का कोई प्रस्ताव नहीं था। इसलिए चौरी चौरा की घटना के बाद असहयोग आंदोलन वापस लिए जाने के बाद आज़ादी की लड़ाई में जो ठहराव आ गया था, वो अब साइमन कमीशन के गठन की घोषणा से टूट गया। 1927 में मद्रास में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, जिसमें सर्वसम्मति से साइमन कमीशन के बहिष्कार का फैसला लिया गया। मुस्लिम लीग ने भी साइमन के बहिष्कार का फैसला किया। 3 फरवरी 1928 को कमीशन भारत पहुंचा, जिसके विरोध में पूरे देश में आग भड़क उठी। लाहौर में 30 अक्टूबर 1928 को एक बड़ी घटना घटी, जब लाला लाजपत राय के नेतृत्व में साइमन का विरोध कर रहे युवाओं को बेरहमी से पीटा गया। पुलिस ने लाला लाजपत राय की छाती पर निर्ममता से लाठियां बरसाई। वो बुरी तरह घायल हो गए और अंततः इस कारण 17 नवंबर 1928 को उनकी मौत हो गई। लाला जी का जन्म 28 जनवरी 1865 को पंजाब के फिरोजपुर जिले के धूदिकी गांव में हुआ था। अपने प्रारंभिक जीवन में उन्होंने आर्य समाज के माध्यम से सामाजिक कार्यों में भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।